वैसे आपका भी facebook account hack हो चुका है, कोई भी रिकवर करने का एक्सेस आपको नहीं मिल रहा है। बिना किसी एक्सेस के facebook account कैसे डिलीट कर सकते हैं, हैक अकाउंट कैसे डिलीट कर सकते हैं, वो जानकारी इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो ध्यान से वीडियो को देखिए। वैसे वीडियो देखते देखते वीडियो हेल्पफुल लग रहा है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। 250 लाइक का ही टारगेट है, ज़रूर कंप्लीट करना। वैसे वीडियो शेयर करना चाहते हो किसी के साथ तो ज़रूर शेयर करना, वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो चलिए सीधे पॉइंट पे आते हैं एंड डायरेक्टली जानते हैं तरीका। तो फ्रेंड्स अब जो स्टेप बताने वाला हूँ उससे आपको ध्यान से फॉलो करना है। यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन है, अब ध्यान से देखिए। यहाँ पे आपको क्या करना है, उस आईडी को पहले फाइंड करना है जो आईडी हैक हो गया है। तो उसका यूज़र नेम आपको पता होगा, तो यहाँ पे सर्च बार पे क्लिक करके यूज़र नेम टाइप करके या नाम टाइप करके फाइंड कर सकते हैं आईडी को। अब फ्रेंड्स मैंने रिसेंटली ही अभी एक आईडी फाइंड किया था, मेरा ही आईडी है जिसका मेरे पास एक्सेस नहीं है। अब उस आईडी को मुझे डिलीट करना है, तो वो कैसे करे? तरीका बिल्कुल सिंपल है। उस आईडी के ऊपर पहले आपको क्लिक करना है नाम सर्च करके, जैसे वो आईडी आपके सामने आ जाती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको क्या करना है, उसके प्रोफाइल पे आने के बाद थ्री डॉट पे क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद आगे फाइंड सपोर्ट और रिपोर्ट इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो फ्रेंड्स पहली बात यहाँ पे पहली स्टेप बताने वाला हूँ, जिससे आईडी हैक हो गई तो वो रिकवर हो जाएगी एंड उसके बाद आप उस आईडी को डिलीट कर सकते हैं। अब यहाँ पे आने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे नीचे I want to help का ऑप्शन है, इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं फोर नंबर पे हैक का ऑप्शन है, इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपको read the hack account help centre article, इस पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अकाउंट रिकवर करने के कुछ मेथड्स बताए फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप रिकवर भी कर सकते हो। यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके गेट स्टार्टेड के बटन पे क्लिक करके कंप्लीट करके कुछ स्टेप आप अपने अकाउंट को रिकवर कर सकते हैं। बट कुछ एडवांस ऐसे मेथड होते हैं फ्रेंड्स जिनका पता हमें नहीं होता है। तो उस स्थिति में मैंने अलग सा एक वीडियो दे दिया डिस्क्रिप्शन में, तो उस वीडियो को देख सकते हैं या डायरेक्टली आप सर्च कर सकते हैं यूट्यूब में how to recover Facebook account MH creator, मेरा वीडियो वहाँ पे दिख जाएगा, उस वीडियो को वॉच कर सकते हो। अब सीधे पॉइंट की बात कर लेते हैं। तो रिकवर नहीं हो रहा है अकाउंट या कुछ और प्रॉब्लम है तो उस स्थिति में आपको क्या करना है, तो सिंपल यहाँ पे आपको बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पे सिंपली आपको डन पे क्लिक करना है। ये है फर्स्ट स्टेप। अब सेकंड स्टेप की बात कर लेते हैं, जो आपका हैक अकाउंट है उस पर वीडियो या फोटो अपलोड हो रहे हैं जो गलत है बिल्कुल, जो अपलोड नहीं होनी चाहिए, तो ये चीज़ वहाँ पे हो रही है, तो उस स्थिति में आप बड़ी आसानी से उस अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं। कंटेंट के ऊपर, किसी पोस्ट के ऊपर रिपोर्ट डाल के उस अकाउंट को रिमूव कर सकते हो। तरीका बिल्कुल सिंपल, फाइंड सपोर्ट और रिपोर्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पोस्टिंग अनअप्रिशिएट थिंग इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, आपके सामने सभी पोस्ट आ जाएंगी जिसमें कुछ गलत इन्फॉर्मेशन दी है पोस्ट में, तो उस पोस्ट के ऊपर टिक करना है। जैसे टिक करेंगे यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, ये कई सारे कारण आ जाएंगे। फ्रेंड्स मैंने इस पूरे पेज को ट्रांसलेट किया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे जो भी एक्टिविटी आ रही इस पोस्ट में, उस एक्टिविटी को सिलेक्ट करें। एग्जाम्पल हरासमेंट हो रही है इस पोस्ट से, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो क्लिक करने के बाद ये आपको हो रही है या आपके फ्रेंड को हो रही है, वो यहाँ पे सिलेक्ट करें। तो यहाँ पे मैं मी पे क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सिंपली सबमिट पर क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद आगे नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको डन पे क्लिक करना है। अब इस रिपोर्ट की स्टेटस को आपको चेक करना है, वो कहाँ पे चेक करें, यहाँ पे सिंपली आपको बैक आना है। बैक आना है यहाँ पे अपने प्रोफाइल के ऊपर। अब जैसे प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको नीचे आना है, यहाँ पे आपको हेल्प एंड सपोर्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे सपोर्ट इनबॉक्स दिख जाएगा, इस पे आपको क्लिक करना है एंड यहाँ से वो बढ़िया से स्टेटस आपको दिख जाएगा। तो जो रिपोर्ट आपने किया था वो एक्सेप्ट हुआ है या नहीं हुआ है। जैसे वो एक्सेप्ट होता है तो वो पोस्ट रिमूव हो जाती है। अब इस तरह से ही मैक्सिमम पोस्ट उसके डिलीट हो जाते हैं एंड सच में उस पोस्ट में उसने गलत किया है तो उस स्थिति में उस अकाउंट पे मैक्सिमम रिपोर्ट पढ़ के वो अकाउंट डिलीट होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और एक तरीका है फ्रेंड्स, जिस तरीके से आपका हैक अकाउंट रिकवर होने के चांसेस बढ़ जाते हैं एंड वो अकाउंट आप डिलीट भी कर सकते हो। तो तरीका ये, उसके लिए यहाँ पे क्रोम ओपन करना है एंड क्रोम में यहाँ पे आपको सर्च करना है रिपोर्ट एंड इम्पोस्टर अकाउंट। जैसे आप सर्च करेंगे यहाँ पे फर्स्ट लिंक आपके सामने आएगी, इस पर आपको क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे थर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे वो अकाउंट आपके पास है या नहीं बोलेगा, तो यहाँ पे आपको नो पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको नीचे कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अकाउंट आपका है तो उस स्थिति में फर्स्ट ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं, नहीं है आपके माता पिता या अदर किसी रिलेटिव का है तो उस स्थिति में आप सेकंड ऑप्शन पे टिक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं फर्स्ट ऑप्शन पे टिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, जो आपका पूरा नाम यहाँ पे डालना है, आपका जो ईमेल एड्रेस वो डालना है। ईमेल एड्रेस डालने के बाद जो फुल नेम है अकाउंट का, तो उस अकाउंट का फुल नेम यहाँ पे आपको डाल देना है। अब नीचे आने के बाद यहाँ पे ईमेल एड्रेस, मोबाइल नंबर डालना है, डॉक्यूमेंट आपके अपलोड करनी है। अब नीचे प्रोफाइल लिंक आपको ऐड करनी है। फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं प्रोफाइल लिंक है, इसे कॉपी करके आप बढ़िया से इस जगह पे पेस्ट करके यहाँ पे एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे बता सकते हैं प्लीज़ डिलीट दिस अकाउंट, इतना आपको डालना है। उसके बाद सेंड पर क्लिक करना है। फ्रेंड्स यहाँ पे नीचे एडिशनल इन्फो पे आप कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी देंगे तो भी ये बढ़िया रहेगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपको सेंड पर क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद बढ़िया आसान से ये अकाउंट डिलीट होने के चांसेस यहाँ पे बढ़ जाते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से फेसबुक कम्युनिटी टीम की मदद लेके आप अपने अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं। अब यहाँ पे भी आपको प्रॉब्लम आ रही है, निसंकोच कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, क्या प्रॉब्लम आ रही है वो भी बता सकते हैं। वैसे कमेंट करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। हो सके तो उस कमेंट के ऊपर के वीडियो भी बना दूंगा एंड और भी कई सारे वीडियो आते जाते रहते हैं, तो उन वीडियोस को भी आप देख सकते हैं। जाते जाते इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, अपने फ्रेंड के साथ हो सके तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना। तो धन्यवाद फ्रेंड्स, अत्यंत आभारी वीडियो देखने के लिए। Thank you, thanks for watching this video.